नमस्कार दोस्तों, Seed of Life Agriculture में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं रवी एक छोटी सी मुईम पर हम चले हैं कि गोवन्स के परतीर लोगों का रुजान करने के हमारा जो में फोकस टार्गेट है वो यही है। दोस्तों, आज काफी समय बाद वीडियो बनाने का मौका मिला। साब सब को पताईए भाई, थोड़ा बिमार होने की वज़े से वीडियो नहीं आपाई थी। और दोस्तों, आज हम आए हैं नर्वाना से थोड़ा सा आग के चलके 15 किलोमेटर के गाउद दमतान शाइब वहां हम पहुचे हैं और डिस्टिक जीन में पड़ता है दोस्तों, ये भी सारी डिटेल देंगे भाई साब, भाई, राम राम, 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 र पूरा फोन नंबर और एक बार आड्रस देवा आप अपना, गाउद दमतान साइब के अंदर वीडियो बनाने का हमें मोका मिला, दोस्तों, दमतान साइब गाउद जिकरा आता है, तो आपने दोस्तों, एक गाउमाता का सबने साइद उसका नाम सुना है, साइद ही कोई ऐ इसी गाउ के काड़ा दमतान बाई के पास थी, और बाई ने वो सेल कर दी, गोरी गाउमाता दोस्तों, एक ऐसी गाउमाता रही है, कि आल इंडिया चेंपियन और दोस्तों, हम बात करें, बाई टिक टोक, जब टिक टोक का जमाना था, तो सबसे ज़्यादा फैन कि गोमाता को पोचाना, उसी मुहिम पे अपना गोरव भाई चला है, तो दोस्तों, सामने जो गोमाता आप देख रहे हो, एक दम अच्छी कद काठी की गोमाता, मातर 16 महीने के लगबग इसकी एज है, शालिंता की बात करें तो दोस्तों, आप देख सकते हो, और ये वीड अगे बात करें, दोस्तों ये देखिए, नीचे बैठा हूं मैं, कितनी शान्त और शालिन है ये देखिए भाई इस से शालिंता गोमाता बहुत कम जगह आपको देखने को मिलेगी, तो दोस्तों, हलो भाई साब एक बार फोन थोड़ा बंद, तो दोस्तों ये गोमाता है, इसकी सारी डीटेल अपना गोरबाई दें, गोमाता है कि थोड़ी डीटेल दो, भाई एक खूद तो एच आट सो साथ की बेखती है, जैसे ही पिछला मालिक ना बताया, तो ये चीज आपाना चेक करी थी भाई, जब आपा बच्चिया लाएं, बच्चिया लेजी आपना तो दोस्तों वीडियो का बसाथ बढ़े रहनार ये वीडियो सेल के लिए गोमाता ये सेल पे हैं, इतनी सुंदर और शांत सालिन गोमाता सेल के लिए दोस्तों, और एक बार टूर नेटा दू, आप लोगों के बार बार फोन और कमेंट आये थे कि बाई, एक ऐसी बच्या की सेल की वीडियो लेकर आओ, जिसे आप गर रख सके हैं, या बाई, जो आप बोल दे हैं, बाई, आप आज इसने बोल दया गर रखने के लिए, तो बाई, दोस्तों, उसी तरह की बाई, ये गोमाता है, शांत सालिन जिसों आप कहे दा, तो आप लोगों की डिमांड पे आज ये सेल की इस गोमाता की वीडियो है, तो इसकी सारी मैं आपको बता देता हूँ, H860 की बेटी, दोस्तों, H860, HLDB का एक जाना माना बूल है, और उसकी रिजल्ट की बात करें, तो बाई, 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 अगर आप बात करें, तो देखो, बाई महिने की एज है, मात्र 16 महिने की एज में एक अच्छी हाइट की गोमाता है, बच्छिया जिसे आपका कहा दें, दोस्तों, बहुत से लोगों को नहीं पता कि H860 की क्या खुबी है, मैं आपको ताद है, हलका सा गळकंबल नंबा थोड़ा सा, ये जो जालर आपा जिसमें इतनी कम एज में, और सलबटे आप देख सकते हों, इतनी शांदार सलबटे के साथ, दोस्तों, एक चीज जो मिर को पता चलिए, वो ये है कि किसान साथियो और यूवा साथियो, कि जो नाभी से लेके जो अपना थनों तक जो भाई, स्कीन जाती है, सुन्डी से लेके आप इसकी शालिंता क्या दिखाओ, दिखाओ, ये देखो, तो गोरभभ यतर, सरफ तेरा-थेरा खातर है कि कोई भी बाई, सब के लिए इतनी शालिन है, जो आप लोगों के लिए भाई, मैं भी आपको अभी ये दिख चेक कराता हूं कि वाके में इतनी शालिन है कि दोस्तों, अब दिखाओ, ये देखो, मैं नया बंदा हूं, अंजान हूं, और शालिनता कि आपका बात करेई, इससे शालिन गो माता बहुत कम देखने को मिलेगी, दोस्तों, शेल के लिए बचिया, और शालिनता आपने देखिये, हरियाना ब्रीड की जो क्रेक्टरिस्टिक की बात क तो दोस्तों देख सकते हो भाई आप गुमाले भाई गोरव जो एक रोब अपना रहाना ब्रीड का बनता है चलते हुए सुन्दर्ता जिसे हम काते हैं देखी जाती है देखिए भाई आप और वो जो थोड़ी सी लचक आई थी भाई वह कच्छे के नहीं आहां हां उस वजे वाकी गोवाता में कोई किसी प्रहां की कवमीनी है और दोस्तों वीदियो चेर consent के लिए जो बाते रेट की नदिफा सोर्ड़ीर गो मान समानला अगर आपके के होगी दोस्तों और इतनी शालींता गोमाता में बहुत कम देखने गुने यही बाबना शांजने जोर कई ले रहे हैं नहीं रोटी-डाटी देनार यहाँ नहीं उन्हें अगला बच्चे जब बच्ची इसका उपर बेठी तो पावा है कि ना उपरो बेठ जाए पुछनी बहुत सुद्धी है जिसना आपका दोस्तों मने वीडियो में दिखाया भी खुली चोड़ना आया कि में खावेगी ना दूसरा डांगर ना माराएगी कुछ निकस्दिया बात करा तो सही माहिने में गव है जमा गवा बात करें दोस्तों दूद कम जादा हो जाए वह कोई आच 860 की बच्छा ने और दोस्तों देख सकते हो जिस तरह 860 के माते में अभी पोल है सेम वह ही करेक्टरिस्टिक और आप बात करा तो इसके सिंग अगला हो ने करे थे नहीं रहे तरा को नहीं रखें पिर दोस्तों वीडियो को जादा जादा शेर करना चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों धन्यवाद दोस्तों राम राम भाई राम राम भाई भाई क्या हुआ परिशान लग रहे हो? भाई सब कुछ खिला दिया और सभी तरह का फीड भी मगर गाय तंदुरुस्त नहीं लग रही काई लाग फीड खिलाव गाय को क्या पाईदे है स्काई लाग फीड के? काई लाग फीड के फाईडे बाई पास फैट सहित दूद उत्पादन वप्रजनन प्रडाली में सुधार वितामिन और होशक तत्वों से भरपूर एक सामान स्वाद और गुनवत्ता वाली फीड स्काई लाग फीड खिलाव और बश्यू को हर बीमारी से बचाओ और दूद की शम्ता बढ़ाओ थैंक्यू भाई स्काई लाग के बारे में बताने के लिए आज से मैं स्काई लाग का फीड ही यूज करूगा और भी अच्छे अच्छे क्वालिटी के प्रोडेक्ट्स है आप इनकी वेबसाइट पर जाकर देख सकते हो www.skylarkfeeds.com और इनसे कॉंटाक्ट भी कर सकते हो संपुर्ण पोशन दूद की बहार